भाई जितना बड़ा फ़ायदा दिखता है ना, इन सब में रिस्क भी उतना ही होता है।
मार्केट Crash हो गया, मार्केट Crash हो गया, मार्केट Crash हो गया।
Hey what's up traders, welcome back to the channel. तो दोस्तों कल नाइट को हमें बीटीसी की प्राइस में लगभग 11% का एक काफी बड़ा डंप देखने को मिला और इस साल ये दूसरी बार ऐसा हुआ है जब Bitcoin एक दिन के अंदर लगभग 10% से ज्यादा की गिरावट हमें दिखाया है। Bitcoin की प्राइस में इतना बड़ा डंप क्यों आया, इसका रीजन जानने के साथ ही हमारे लिए यह समझना बहुत अच्छा होगा कि क्या बीटीसी में इसके बाद भी एक और बड़ा डंप आ सकता है या फिर Bitcoin ने जो 35,500 का लेवल टच किया है ये इसका एक लास्ट बॉटम है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों अगेन Bitcoin के बारे में और मार्केट से आने वाली कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। कल तक दोस्तों काफी लोग इनफ्लो के डेटा को हल्के में ले चुके थे कि भैया आपका जो इनफ्लो का डेटा है इस बार नहीं चला, इस बार हमें एक काफी बड़ा डंप देखने को नहीं मिला। और आपको याद हो कल जैसा हमने डिस्कस करा था कि Bitcoin की प्राइसेस इस फॉलिंग वेज के अकॉर्डिंग 40,000 के लेवल तक आएगी और इसके बाद अगेन हमें यहां से एक डंप देखने को मिल जाएगा, जो कि एग्जैक्टली आप देख सकते हो 40,000 का लेवल टच करने के बाद में हमें बीटीसी के प्राइस में एक काफी बड़ा डंप भी देखने को मिला। और आपको याद हो कल 24 घंटे के अंदर लगभग 12,000 प्लस बीटीसी का इनफ्लो का डेटा आया था, 24 आवर्स की मैं बात कर रहा हूं। और अगर आप इनफ्लो के डेटा के बेस पर ही ट्रेड करना चाहते हो, शॉर्ट वगैरह ओपन करना चाहते हो, तो 95% तक की एक्यूरेसी होती है इस इनफ्लो के डेटा में। और बाकी जो कमेंट्स के रिप्लाई थे वो मैंने टेलीग्राम पर आपके साथ शेयर कर ही दिए थे। और अब ये हमारे लिए एक और इंपॉर्टेंट बात है कि आज जो हमें इनफ्लो का डेटा मिला है लगभग सात आठ हजार के आसपास का इनफ्लो का डेटा है, तो क्या ये हमें सिग्नल दे रहा है कि यहां से अगेन हमें एक काफी बड़ा डंप देखने को मिल सकता है। इससे पहले अगर मैं आपको थोड़ा स्टॉक मार्केट के हाल दिखाऊं, पहले तो हम थोड़ा सा रीजन जान लेते हैं। दो तीन रीजन है, इसके अलावा कोई रीजन नहीं है। पहला रीजन ये है कि एक दिन के अंदर 12,000 प्लस बीटीसी का इनफ्लो का data. The second reason is कि स्टॉक मार्केट में भी हमें एक काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली। आप S and P 500 index ले लीजिए, नैस्डैक ले लीजिए, एशियन मार्केट ले लीजिए या फिर डाउ, जिसमें एक दिन के अंदर 1000 पॉइंट की काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली और इसकी वजह से Bitcoin पर भी एक काफी नेगेटिव असर हमें देखने को मिला। चूंकि हम ये सब, चूंकि हमें ये पहले से ही पता चूंकि हमें यह पहले से ही पता है कि यूएस स्टॉक मार्केट का असर पूरे ग्लोबल स्टॉक मार्केट पर होता है और साथ ही क्रिप्टो करेंसी मार्केट पर भी होता है, तो सेकंड रीजन यह भी था कि एक दिन के अंदर काफी बड़ी गिरावट हमें यूएस मार्केट में देखने को मिली। और थर्ड रीजन ये है, कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है, मार्केट से थोड़ी थोड़ी नेगेटिव अपडेट आ रही थी बस, इसके अलावा और कुछ नहीं है। बाकी जो मेन दो रीजन है वो यही है, एक तो इनफ्लो का डेटा और सेकंड है ये स्टॉक मार्केट। ओके, अगर अब बात करें Bitcoin के बारे में तो यहां पर आप देख सकते हो कि Bitcoin ये वाली जो हमारी ट्रेंड लाइन थी, आपको याद हो हमने इसके बारे में दो तीन दिनों से डिस्कशन जारी किया था। यहां पर आप देख सकते हो वीकली टाइम फ्रेम पर मैं आपको बता रहा हूं, वीकली टाइम फ्रेम पर Bitcoin एक चैनल के अंदर मूव कर रहा है। ये एनालिसिस आपने पहले ही देख ली होगी और दो चार बार भी देख ली है कि Bitcoin यहां पर इस ट्रेंड लाइन को काफी अच्छे से फॉलो कर रहा है। और इस पर हमने डिस्कशन भी करी थी कि Bitcoin इस चैनल के बाहर जाने के बाद में इस ट्रेंड लाइन के आसपास एक सपोर्ट बना सकता है। देखो यहां से खुला मैं वार्निंग दे रहा हूं कि अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई ना, क्योंकि ये जो ट्रेंड लाइन है 2021 की शुरुआत से ही फॉलो हो रही है, Bitcoin इसकी काफी अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है, जहां पर आप देख सकते हो तीन से चार बार इस ट्रेंड लाइन ने बीटीसी को एक अच्छा खासा सपोर्ट दिया है, इससे नीचे Bitcoin अभी तक नहीं गया। लेकिन अगर इस बार Bitcoin इससे नीचे चला जाता है तो जैसे हमने इस न्यूज अपडेट के बारे में डिस्कशन करा था कि Bitcoin की प्राइसेस जो है हमें 24,000 तक भी देख सकती है। हाल्विंग वगैरह के बारे में हमने डिस्कशन करी थी, एनालिस्टों ने ये वार्निंग दी है कि 24K तक हमें Bitcoin की प्राइसेस देखने को मिल सकती है। तो इस चीज का ध्यान रखना, जब तक हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है, ये ट्रेंड लाइन है भैया वीकली टाइम फ्रेम की और काफी अच्छे से Bitcoin इसको फॉलो कर रहा है 2021 से ही। अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई तो Bitcoin की प्राइसेस में हमें काफी बड़ी गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो ये जरूर से ध्यान रखना कि ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए। अगर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हो गया तो ये कहते हुए मुझे बहुत दुख हो रहा है कि Bitcoin के प्राइसेस में हमें काफी बड़ा Crash देखने को मिल जाएगा, वैसे तो देखने को मिल ही रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें कुछ और न्यूज अपडेट के बारे में तो यहां पर आप देख सकते हो कि जो लूना फाउंडेशन है उसने अगेन Bitcoin को बाय किया है रिजर्व फंड के लिए। तो यहां पर यह भी एक पॉजिटिव अपडेट है कि जैसे ही Bitcoin की प्राइस 35,500 के लेवल के पास आई या फिर इसके आसपास आई तो अगेन जो लूना फाउंडेशन है उन्होंने Bitcoin को ग्रैब किया और Bitcoin को एक काफी अच्छा सपोर्ट दिया इतने बड़े लेवल पर Bitcoin को बाय करके। तो कहीं ना कहीं लूना फाउंडेशन ने जो ये बाइंग करी है इससे हमें ये पता लग रहा है कि भैया Bitcoin की प्राइसेस में भी इस ट्रेंड लाइन को बहुत मुश्किल से तोड़ेगी, लेकिन अभी इसकी पॉसिबिलिटी नहीं मिल रही है। बाकी थोड़ा इसको लेकर, इस नंबर को लेकर मेरे को डाउट है, बिकॉज कुछ रिपोर्ट में तो बताया गया है कि 37,863 बीटीसी को बाय किया है और कुछ रिपोर्ट में बताया गया है कि 37,863 डॉलर की वर्थ के Bitcoin को बाय किया गया है। और अगर ये न्यूज अपडेट सही साबित होती है कि 37,863 Bitcoin बाय किए हैं लूना फाउंडेशन ने, तो कहीं ना कहीं Bitcoin यहां पर एक काफी अच्छा सपोर्ट बना सकता है और यहां से हमें रिवर्सल देखने को मिल सकता है। और अगर ये डॉलर हुआ यानी कि 37,000 डॉलर की वर्थ के Bitcoin बाय किए गए तो फिर ये इनफ्लो का डेटा का आप ध्यान रखना, बिकॉज 8,000 प्लस Bitcoin के इनफ्लो का डेटा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आज के इस वीडियो में हमने बात करी Bitcoin के बारे में और मार्केट से आने वाली कुछ न्यूज अपडेट के बारे में। अगेन इसकी अगर मैं समरी दूं वीडियो की तो वो ये है, तो ये जो 7000 प्लस के बीटीसी के इनफ्लो का डेटा है वो हमें ये बता रहा है कि भैया यहां पर ये जो लेवल है ना, यहां से हमें अगेन थोड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है, या फिर Bitcoin जो है अगेन हमें लगभग यहां से अगर हम देखें तो 35,000 तक भी हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहां पर 8,000 के आसपास Bitcoin का इनफ्लो का डेटा हमें मिला है। ओके, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। और टेलीग्राम चैनल पर इनफ्लो का डेटा आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर से बताना। और एक और इंपॉर्टेंट बात की ये जो डीएक्सवाई इंडेक्स के बारे में हमने बात करी थी, यहां पर आप देख सकते हो, तो यहां से अगर हमें थोड़ा करेक्शन देखने को मिला तो Bitcoin के प्राइसेस में भी हमें वापस से पंप देखने को मिल जाएगा। ओके, इसके बारे में हमने बहुत पहले ही डिस्कस कर लिया, तो अब ज्यादा इसको खींचूंगा नहीं। तो मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल देन, जय हिंद, जय भारत।